बंदे मात्रों बच्चों डेरेग बने स्पीच का सेशन हमारा चल रहा है और बहुत सारे वीडियो हम हुँसके एक अप्रीक कर चुके हैं वौसर और एतने वीडियो जो हमने किये उन्भें हमने असे रेटिव इंट्रोगेटिव इंपेराटिव हर टाइप के सेंटेंस की र और imperative भी हमने detailing sentence किये हैं उसके structure के साथ और अलग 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 टैप के sentence के साथ जेन बच्छर अभी तक नहीं नहीं था हैं वुजा कि वो वीडियो देखिए पहले से शुरुबात से तक आपको समझने भी कोई परिशानी ना हो आप आसानी से कर पाए क्योंकि हमारे हर एक टैप के sentence के बाद हमें paragraph के और बढ़ना है क्योंकि एक-एक sentence आपने सीख लिया फिर बात भी हम करेंगे overall paragraph जिसमें हर एक टैप का sentence आपको मिल सकता है आपको मैंचानना है और इसका indirect करन आपका sentence आपका clear होना चाहिए क्योंकि आपको ये sentence आएंगे तो paragraph में कोई भी दिकर नहीं होगी आज हम शुरू करने जा रहे है एसक्लेमेटरी sentence जहें हम कहते है आश्चरय कारग वाक्या फिर उद्गार वाचक पाक्या जिसमें किसी आश्चरय का भाव निकलता है अरे र वाव हम जीत गए लेक दिस तो हमारे मुझ से ही जो शब्द निकलते ही ओ वाव वाव वाट ब्यूटिवल पिक्चर कितना सुंदर द्रश्य है कितना सुंदर नजारा है ठीके अरे भुगवान अलास ऐसा हो गया ठीके वो गिर गए तो इस टाइप के जो भी भाव निकलत है यह एस्कलेमेटरी बोरुस है ठीके देखते हैं आज हम एस्कलेमेटरी सेंटेंस की कुछ रूस देखेंगे कि किस टाइप की सेंटेंस यह जो संटेंस होते हैं मिक्या क्या होता है कैसे करना होता है सबसे पहले मैंने लिखा है उद्गार्वाक के जो है जिने हम कहते है यह क्या तरशाते हैं तो तारीफ, आनन, तारीफ, प्रशंसा, ठीके, आनन, खुशी, दुख, या फिर गुस्सा, इन ताइप के भावों को ये व्यक्त करता है, कोई बहाँ खुशे, ठीके, अस्क्लेम्ड जॉय, अस्क्लेम्ड सौरो, इस तरह से हम वाकि में इस्ता, इस्त पीटीसी, बहुत सारे डेब के आएगे, ठीके, इन भावों को ये दर्शाता है, फिर है कि में बोलने वाला जो करता है, इसमें ही किसकी भाव होते हैं, तो जो बोल रहा है, ठीके, रिया अस्क्लेम्ड जॉय, रिया ने खुशी से कहा, ठीके, तो रिया जो हे करता है, तो पिर अगला उनियम मैंने लिखा है कि ज्यादा दर से यह जो बाख के हैं कि शर्बग, वाट या हाउ से होती है पर इसा नहीं कि सभी वाख के ठीक है लिकिन मोस्ती अरे वाट ऐसा हुआ हम कहते हैं ना हाउ ऐसा कैसे हुआ अगला है कि रीक veggarad वाग के जो है इनका इन्दारिक सेंटेंस है इस तरह की इचलिमेटिख में लिए इनका जब धी हम इनका कण बरते है तो यह हमारे बन जाते है इनका इन्दारिक करते है तो यह बन जाते है एसे रेटी मतलब विधार वाक्त, ठीक है, तो ये एक आपको ध्यान रखना है, फिर है, कि इन वाक्यों में भाव व्यक्त करने के लिए, जैसे कि कुछ शब्द यह होते हैं, मैंने या पर रट पैंसे लिखते हैं, कि आपको ध्यान रहे हैं, जैसे कि वाव, अगर कोई हमने मैच जित गए, या फिर हम कुछ कॉंपटिशन जित गए, हुर्रा, we won the match, हुर्रा, I won the game, like this, अगर हमें लग गया कुछ, या फिर कुछ हुआ, तो इस तरह के आपको निकलती हैं, तो यह अलग अलग अपकी feeling से, ओ, हुर्रा, अलास, तो यह कुछ अच्छी या बुरी बा करते हैं, यह होते हैं direct speech के वाक्य में, लेकि जब हम इनका indirect करते हैं तो यह विधान बन जाता है वाक्या, तो यह जो शब्दी उसमें से निकल जाते हैं, क्यूंकि उसके लिए हम exclaim with, खुशी है, वाव अगेरा लिखा है, तो जॉए लगा ही रहे है, तो तुख है, तो अ हम exclaim के साथ यह भाव दर्शानी वाला शब्द लगा रहे हैं, तो इन शब्दों का हम निकाल लेते हैं, ठीक है, उसके बाद, वाक्य के भाव के अनुसा reporting बब आता है, जैसे मैं आपको यहां पे कहां, और reporting बब जो है, उसके पहले क्या आता है, exclaim, joy के पहले, sorrow के पहले, ठीक है, exclaim शब्दों किया जाता है, और इन में हमारा conjunction क्या रगता है, that, ठीक है, कौनसे conjunction के इस्तमाल करते हैं, that, और imperative में हमने to, not to, ठीक है, इस सरह के conjunction का इस्तमाल किया था, यहां पे हमारा रगता है, that, और last वाला हमारा नियम है, कि tense, जो है, मतलब exclimatory sentence में, जो हम काल परिवर्तन करते है, tense का जो change करते है, वो, एसे रेटी sentence जो है, उनकी तरह करना होता है, क्योंकि यह sentence, जब डारेक से इंडारेक करते है, तब इसका exclimatory से रेटी sentence बन जाता है, बतलब यह उद्गार वाक्य से विधान वाक्य बन जाता है, तो विधान वाक्य के ही according इसकी tense में भी हमें बदल करना होता है, तो यह थे हमारे exclimatory sentence की कुछ rules, इनको आप अच्छे से समझ रीचिए, अगले lecture में हम जो हमारे reporting verb है, कौन सा भाव हुआ, तो उसमें कौन से कौन से reporting verb आते है, उसका एक पूरा bracket में आपको करवा दोंगी, तो आप याद कर लीजएगा, त तब तर वध्य मात्रा में मिलते हैं अगले lecture में कर दो आपको कर दो आपको कर दो आपको कर दोंगी, तो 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 आप झाल झाल झाल